अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सेट एक्सरसाइज सेट 1.2 के क्वेश्चंस 33 से लेकर 32 तक करेंगे, जिसमें लिमिट्स फाइंड आउट करनी है। डिफरेंट टेक्निक्स हम यूज़ करेंगे और प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिमिट्स को यूज़ करेंगे। ठीक है, अब आपके पास लिमिट गिवन है, इसमें प्रोडक्ट है तीन डिफरेंट फंक्शन का, x, x minus one, x plus two का। तो हम प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हुए लिमिट हम तीनों के ऊपर अलग अलग अप्लाई कर देते हैं। क्योंकि तीनों पॉलिनोमियल हैं तो सिंपल आप उसके अंदर सीधा सीधा स्ट्रेट अवे लिमिट अप्लाई कर दें। कांस्टेंट के ऊपर लिमिट अप्लाई करने के बाद भी वही चीज़ वैल्यू आती है, इसीलिए लिमिट अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए आपके पास ये वैल्यू आ रही है two, two minus one, two plus one, and then you multiply them you get six. Again इस फंक्शन में देखें एक पॉलिनोमियल है तो आप हर एक्स वैल्यू के ऊपर अलग अलग से लिमिट अप्लाई कर दो, और चूँकि एक्स की वैल्यू है, पॉलिनोमियल है, तो आप इसमें स्ट्रेट अवे वैल्यू पुट कर दो। थ्री की वैल्यू हर एक्स की जगह पे पुट कर दें और सिंप्लीफाई कर दें। अब जब फ्रैक्शन की बात आ जाए तो फिर आपने देखना है कि जब आप लिमिट ऊपर नीचे अप्लाई करें तो डिनोमिनेटर में ज़ीरो ना आए। तब देखिए अगर हम इसमें x की जगह पे थ्री पुट कर दें तो ज़ीरो नहीं आता, फोर आंसर आता है। तो इसलिए हम ऊपर भी लिमिट अप्लाई कर देते हैं, नीचे भी लिमिट अप्लाई कर दें। अगेन पॉलिनोमियल है तो आप सीधा सीधा लिमिट की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दें x की जगह पे। इसमें अगेन फ्रैक्शन गिवन है, तो अब नीचे देखें अगर हम x की जगह पे ज़ीरो पुट कर दें, इस x की जगह पे ज़ीरो पुट करें तो आंसर क्या आता है, थ्री, ज़ीरो नहीं आता डिनोमिनेटर में। तो जब लिमिट पुट करने से नीचे ज़ीरो नहीं आता तो आप ऊपर भी लिमिट अप्लाई कर दें, नीचे भी लिमिट अप्लाई कर दें, और बाकी चूंकि पॉलिनोमियल है ऊपर भी नीचे भी, तो आप स्ट्रेट है उनके अंदर लिमिट x की जो लिमिटिंग वैल्यू है वो पुट कर दें और सिंप्लीफाई कर दें। अगेन यहाँ पे हमारे पास वैल्यू है किस चीज़ की, फ्रैक्शन में गिवन है। अब अगर हम नीचे x की जगह पे वन पुट कर दें तो आंसर ज़ीरो आता है। ठीक है, तो इसका मतलब है कि हम ऊपर नीचे लिमिट अप्लाई नहीं कर सकते। हाँ, इसके साथ होते हुए अब हमने न्यूमरेटर को भी देखना है। अगर न्यूमरेटर में भी ज़ीरो आता है तो फिर यहाँ कोई सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल होगी। अब मैंने जब डिनोमिनेटर में वैल्यू पुट की तो वो भी ज़ीरो आ रही है, जब न्यूमरेटर में अलग से पुट की एक्स की लिमिटिंग वैल्यू तो वो भी ज़ीरो आ रही है। तो इसको हम कहते हैं ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म। तो अगर ये फॉर्म बने, ऊपर भी ज़ीरो नीचे भी ज़ीरो, तो इसका मतलब है कि ऊपर नीचे में आ, कोई सिंप्लीफिकेशन हो सकती है, कोई कैंसलेशन हो सकती है। तो वो फिर आपने इसको थोड़ा बहुत देखना है। इसको हम दे, देखो एक्स फोर को हम लिख सकते हैं x square to the power two और माइनस वन, तो वन को हम लिख सकते हैं one to the power two. अब ये a minus b, a square.
minus b square का फार्मूला है which is equal to a plus b और ए माइनस बी। तो अब यहाँ पे x square minus one, x square plus one, तो हमने फार्मूला अप्लाई किया, नीचे एक्स माइनस वन है। अब अगेन सिंप्लीफिकेशन हो सकती है मजीद, ये एक्स इसको हम लिख सकते हैं एक्स का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो अगेन हम a square minus b square वाला फार्मूला अप्लाई करते हैं तो ये बन जाएगा x plus one x minus one, एक एक्स माइनस वन नीचे एक्स माइनस वन के साथ कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास अब देखें सिंपल प्रोडक्ट रह गया। आप लिमिट दोनों के ऊपर अलग अलग से अप्लाई कर दें and you will find the limit. तो जब भी ऊपर और नीचे दोनों जीरो आ जाएं फिर इसका मतलब है कोई सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल है, आपने फैक्टराइजेशन करनी है, जो भी पॉसिबल हो आपने उसको देखना है। तो देखिए मैंने जब न्यूमरेटर में पुट किया तो भी जीरो, डिनोमिनेटर में अलग से किया तब भी जीरो, तो इसका मतलब है कि जीरो बाई जीरो फॉर्म बनी। तो जीरो बाई जीरो फॉर्म का मतलब है कि ऊपर नीचे कोई कैंसिलेशन हो सकती है। अब ऊपर है एक्स क्यूब प्लस एट, तो हम उसको लिख सकते हैं x sorry t cube plus eight, तो टी होल पावर थ्री और टू होल पावर थ्री लिख सकते हैं। अब ये a cube plus b cube का फार्मूला है जिसको हम लिख सकते हैं a plus b into a square minus a b plus b square. तो ये इस फार्मूले के मुताबिक हमने ये लिख दिया and divide by t t plus two नीचे है, कैंसिलेशन हो जाती है, आपके पास सिंपल पॉलिनोमियल रह गया। आप सिंपल आप टी की वैल्यू पुट कर दें। अगेन फ्रैक्शन है, आप देखें ऊपर न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में जब भी आप माइनस वन पुट करते हैं आपके पास ऊपर भी जीरो आ रहा है और नीचे भी जीरो आ रहा है, इसका मतलब कोई कैंसिलेशन हो सकती है। तो आप ऊपर वाले फंक्शन को जो क्वाड्रेटिक फार्मूला है उससे या फैक्टराइजेशन से फैक्टर्स निकाल दें इसके। तो ऊपर वाले के ये दो फैक्टर्स हैं, नीचे वाले के डिनोमिनेटर के ये दो फैक्टर्स हैं। देखें कहीं कैंसिलेशन हो सकती है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो आपके पास सिंप्लीफाइड फ्रैक्शन रह गया। अब अगर हम न्यूमरेटर में एक्स की जगह माइनस वन पुट करते हैं तो सॉरी डिनोमिनेटर में, तो ये जीरो नहीं आता, इसीलिए आप ऊपर भी लिमिट अप्लाई कर दें, नीचे भी लिमिट अप्लाई कर दें और वैल्यूज उनकी पुट कर दें एंड सिंप्लीफाई कर दें। अगेन फ्रैक्शन है वो जीरो बाई जीरो फॉर्म आ रहा है, दैट मीन्स कि आप उसको फैक्टराइज कर सकते हैं। ये x minus two whole square का फार्मूला है और नीचे हम फैक्टराइज कर दें तो ये वैल्यूज आती हैं, कैंसिलेशन कर दें आप and then you can see कि आपके पास लिमिट पुट कर सकते हैं ऊपर नीचे एंड देन अप्लाई कर दें। अगेन इसको आप क्वाड्रेटिक फार्मूले से सॉल्व करें या फैक्टराइजेशन कर दें। क्वाड्रेटिक फार्मूला ज़्यादा इजी रहेगा क्योंकि इसकी फैक्टराइजेशन आपके लिए मुश्किल होगी। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपके पास x की दो वैल्यूज आएंगी, एक आएगा, एक वैल्यू होगी वन ओवर टू और दूसरी होगी माइनस वन। तो अब इसको जब हम लेते हैं तो टू दोनों साइड पर टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, बन जाएगा two x is equal to one, और वन को दूसरी साइड पर लेके आए।
तो ये एक फैक्टर बन गया जो कि ये वाला है, और यहाँ से x plus one is equal to zero ये दूसरा फैक्टर हो गया, ये जो ये वाला है। तो आप क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ कर दें या फैक्टराइजेशन, जहाँ जहाँ कैंसिलेशन पॉसिबल है फिर वो आप कैंसिल करके वैल्यूज पुट कर दें लिमिट के। ये भी अगेन क्वाड्रेटिक फार्मूले से सॉल्व किया, फैक्टराइज कर दिया, या क्वाड्रेटिक फार्मूले से फैक्टर्स निकाल दिए ऊपर भी, और डिनोमिनेटर के भी कैंसिलेशन हो गई। उसके बाद हमने ऊपर नीचे लिमिट अप्लाई कर दिया, सिंप्लीफाई कर दिया। अगेन इसको हमने फैक्टराइज किया बाय सिंथेटिक डिवीजन और लॉन्ग डिवीजन से एक्स क्यूब, तो इसका मतलब एक दफ़ा हमने एक्स को जब टू पुट कर दिया तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू आई है ज़ीरो, तो इसका मतलब है कि x is equal to two is a factor, is a root, तो x minus two is a factor, तो ये एक फैक्टर हो गया। ये दूसरा हमने इसको आप डिवाइड कर दें x minus t minus two से, तो आपके पास ये चीज़ आ जाती है। ठीक है, ये सिंथेटिक डिवीजन के कोई से भी आप वीडियो देख लें या लॉन्ग डिवीजन के, you would be able to factorize it. और ये चूंकि t square plus five t minus two है, यहाँ पे कैंसिलेशन हो गई, ये इसमें से टी कॉमन ले लिया तो टी स्क्वायर माइनस फोर आ गया, तो इसके ऊपर हमने फार्मूला अप्लाई किया टी का स्क्वायर माइनस टू का square, a square minus b square, that gives you t plus two t minus two, जहाँ पे कैंसिलेशन हो रही है हमने कैंसिल कर दिया। ठीक है, अब अगर आप ऊपर नीचे टी को जीरो और टू पुट कर दे तो नीचे जीरो नहीं आता, इसीलिए हमने स्ट्रेट अवे लिमिट्स अप्लाई कर दी। इसमें भी वही चीज़ करनी है, हमने फैक्टराइज कर दिया, ये उनकी फैक्टराइजेशन है, ऊपर भी नीचे भी। कैंसिलेशन के बाद ये फैक्टर्स बनते हैं, ये स्क्वायर रूट क्वाड्रेटिक फंक्शन है, ये भी क्वाड्रेटिक है, दोनों फैक्टराइज हो सकते हैं। हमने फैक्टराइज कर दिया, इनमें से अगेन ये दो चीज़ें कैंसिल हो गई, यहाँ तो ये कैंसिल हो गई थी, फिर ये क्वाड्रेटिक रहे, उनको फर्दर किया, वहाँ भी कैंसिलेशन हो गई, तो ये सिंप्लीफाइड रह गया। अब लिमिट अप्लाई कर दें। फिफ्टीन में चूंकि ऊपर x है और नीचे पी एक्स माइनस थ्री है, ठीक है, तो अगर हम ऊपर पुट कर दें थ्री और नीचे थ्री पुट कर दें तो ऊपर चूंकि थ्री आएगा और नीचे थ्री है, लेकिन ये चूंकि पॉजिटिव साइड से है, पॉजिटिव साइड मीन कि थ्री से थोड़ा सा बड़ा, तो that could be three point zero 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 one और समथिंग, राइट। तो अब ऊपर पॉजिटिव थ्री है और नीचे क्या है, देखें ऊपर क्या है, थ्री पॉजिटिव है, नीचे जो इस एक्स में हम सब्सटीट्यूट करेंगे वो क्या होगा, समथिंग ग्रेटर देन थ्री, थोड़ा सा भी ग्रेटर हो लेकिन ग्रेटर देन थ्री। तो अब उसको हम थ्री प्लस माइनस, उसमें से थ्री माइनस करेंगे जो ये वाला थ्री है, तो this three is less than this three, तो this gives us a positive, क्योंकि थ्री प्लस पॉजिटिव है और ये माइनस थ्री है, तो आंसर क्या आता है? नीचे पॉजिटिव, ऊपर भी पॉजिटिव, नीचे भी पॉजिटिव। वैसे तो anything divide by zero gives you what? Infinity. अब ये इन्फिनिटी पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा वो हम कैसे डिसाइड करते हैं कि ऊपर क्या साइन है और नीचे कौन सा साइन आ सकता है। तो ऊपर तो ऑलरेडी पॉजिटिव साइन है, नीचे इसको हमने देखना होता है कि इसमें से साइन कौन सा आएगा, क्योंकि इससे साइन पॉजिटिव आएगा इसीलिए ये नीचे क्या होगा? पॉजिटिव इन्फिनिटी। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, उससे एक्सप्लेन हो जाएगा। ये देखिए minus three to the power, minus का मतलब है थ्री को लेफ्ट साइड से, तो this would be two point nine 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 nine, meaning very close to three, ठीक है, मीन्स फ्रॉम लेफ्ट साइड। अगर ये थ्री नेगेटिव का मतलब है हम इस तरफ से, इस तरफ से थ्री को अप्रोच कर रहे हैं, तो obviously this is little bit less than three. तो अब ये पॉजिटिव है माइनस थ्री, अब ये लेस देन थोड़ा सा थ्री है और ये थ्री है, तो इसमें से कौन सी वैल्यू आएगी? नेगेटिव। ऊपर क्या है? पॉजिटिव, तो आंसर क्या बन जाता है? नेगेटिव इन्फिनिटी, क्योंकि इसका आंसर तो आना ही आना इन्फिनिटी है। अब वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव वो हम इनके सिंबल से डिसाइड करते हैं। ये देखिए हमने ये भी किया हुआ है क्योंकि इस लेस देन थ्री, तो इसका एक पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है, एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है, लेफ्ट राइट लिमिट एक जैसी नहीं है, इसीलिए लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। एटीन में भी अगर आप देखें ऊपर भी एक्स नीचे एक्स स्क्वायर है, तो ऊपर पॉजिटिव है, टू इज पॉजिटिव, नीचे चूंकि स्क्वायर है तो ये बन जाएगा फोर पॉजिटिव हो तो obviously it is little bit greater than two, this one positive means little bit greater than two. तो अब यहाँ से आंसर क्या आएगा? पॉजिटिव, ऊपर भी पॉजिटिव नीचे भी पॉजिटिव, इसीलिए आंसर क्या होगा? Positive infinity. अब अगर हम नेगेटिव साइड से जाएं, ठीक है, तो चूंकि हम स्क्वायर लेते हैं, दिस इज ऊपर क्या है टू पॉजिटिव, नीचे यहां से जो हम समथिंग लेस देन टू तो उसका स्क्वायर लेंगे तो that would be less than four, little bit less than four but less than four. तो अब अगर जैसे ये पॉजिटिव साइन है, इसका नेगेटिव साइन है, तो फोर में से something less than four minus करेंगे तो आंसर क्या आएगा? नेगेटिव आएगा। तो positive divide by negative is negative infinity. Twenty में भी अगर आप देखें अब टू लिमिट एग्जिस्ट क्यों नहीं करती कि एक left hand limit is negative, right hand limit is positive, so they are not equal, इसलिए लिमिट डजेंट एग्जिस्ट। इसमें भी अगर आप देखें सेम ही प्रोसीजर है, सिक्स सिक्स, लेकिन यहाँ पे ऊपर चूंकि y प्लस सिक्स है तो कोई कैंसिलेशन हो सकती है, ठीक है। And what is the cancellation?
दो के ऊपर क्या है आपके पास, क्या आता है, ज़ीरो नहीं आता, ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म नहीं है। दैट मीन्स कि कैंसलेशन में बी हेल्पफुल और मे नॉट बी हेल्पफुल। अब अगर हम इसमें नीचे देखें ना, नीचे है y square minus thirty six, अगर हम उसको सिंप्लीफाई कर भी दें तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, फिर y over one over y minus six आ गया। अब y चूंकि पॉजिटिव है तो positive means something little greater, positive, तो पॉजिटिव में से माइनस सिक्स निकालेंगे तो आंसर पॉजिटिव आएगा। Anything divide by positive infinity is positive. अगर आप इसको सिंप्लीफाई ना भी करें तब भी आपका आंसर यही आएगा। इसी तरह इसमें नेगेटिव में भी वही चीज़ आएगी, सिंप्लीफाई कर दिया, ठीक है, negative something little less than six minus six, that gives you negative, तो नेगेटिव इन्फिनिटी। 23 में अब अगेन चूंकि लेफ्ट और राइट दोनों सेम नहीं है तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। इसकी लिमिट नेगेटिव इन्फिनिटी है बिकॉज आप न्यूमरेटर को देखें, न्यूमरेटर में अगर हम फोर पुट करते हैं तो वैल्यू आती है माइनस वन, डिनोमिनेटर में इसमें फोर पुट करते हैं अगेन वही चीज़ जो पॉजिटिव है तो लिटिल बिट ग्रेटर देन, तो जब हम इसको कैलकुलेट कर देते हैं तो दैट गिव्स अस ज़ीरो, लेकिन इसका आंसर क्या होगा, टुवर्ड्स पॉजिटिव और टुवर्ड्स नेगेटिव, टुवर्ड्स पॉजिटिव, क्योंकि ये सिक्सटीन क्या है, ये ग्रेटर है पॉइंट जीरो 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 जो भी हो, लेकिन इससे जो स्क्वायर आएगा वो ग्रेटर होगा और इससे जो चीज़ आती है वो स्मॉलर है, तो पॉजिटिव आंसर आएगा। अब ऊपर नेगेटिव है नीचे पॉजिटिव हो तो इन्फिनिटी क्या आएगी, नेगेटिव। सेम ही चीज़ यहाँ पे पॉजिटिव के लिए, नेगेटिव फोर के लिए, फोर फ्रॉम लेफ्ट साइड के लिए, तो इसका पॉजिटिव क्यों आता है, क्योंकि ऊपर पॉजिटिव है और नीचे हमने क्या किया हुआ है, फोर इज नेगेटिव, तो इसका आंसर क्या आता है, नेगेटिव। ऊपर पॉजिटिव, सॉरी ऊपर नेगेटिव नीचे भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाता है, पॉजिटिव इन्फिनिटी। तो अब दोनों एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, they are not same, so the limit doesn't exist. अब अगर आप एब्सोल्यूट के अंदर देखें, एब्सोल्यूट के अंदर आप कुछ भी पुट कर दें दैट रिजल्ट्स इन पॉजिटिव, तो anything divide by positive infinity, anything sorry that नीचे क्या आएगा, पॉजिटिव जीरो आएगा विद अ पॉजिटिव साइन, क्योंकि एब्सोल्यूट उसको क्या कर देगा, positive, so one by zero gives you positive infinity. Same goes for twenty eight, absolute gives you a positive, it doesn't matter आप लेफ्ट से आते हो या राइट से आते हो।
इसमें देखें, इसमें आप ऊपर भी ज़ीरो आ रहे हैं और नीचे भी ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म आ रही है, ठीक है। ऊपर लिमिट अप्लाई कर दी, नीचे अप्लाई कर दी तो ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म आ रहा है। इसका मतलब है सिंप्लीफिकेशन इज पॉसिबल। तो अब x माइनस नाइन को हम किस तरह लिख सकते हैं, नीचे वाले की तरह x को मैं लिख सकता हूँ ना कि square root x into square root x, या इसको हम लिख सकते हैं स्क्वायर रूट एक्स का स्क्वायर, फिर वही चीज़ बन जाएगी। और नाइन का हम लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर। तो आप इसको a minus b whole square का formula, a square minus b square के फार्मूले से a minus b a plus b, कुछ कैंसिलेशन हो जाएंगी, सिंप्लीफाइड रह गया, वहाँ पे आप लिमिट अप्लाई कर दें, ठीक है। इसी तरह इसमें भी वही चीज़ करनी है, ऊपर भी ज़ीरो नीचे भी ज़ीरो, हमने फोर को इन टर्म्स ऑफ स्क्वायर लिख दिया टू स्क्वायर, वाई को हमने लिख दिया स्क्वायर रूट का होल स्क्वायर, तो a minus b a minus b a plus b का फार्मूला हमने अप्लाई कर दिया, सिंप्लीफिकेशन हो गई और आपने वैल्यू पुट कर दी। थर्टी वन में आपको पीस वाइज फंक्शन गिवन है। एक्स को जब आप थ्री को जब आप अप्रोच करते हैं लेफ्ट साइड से, तो उसके लिए आप कौन सा वाला फंक्शन यूज़ करोगे, इसमें इसमें x लेस देन थ्री है, लेस देन और इक्वल्स टू थ्री है, तो ये वाला फंक्शन हम यूज़ करेंगे। तो limit x approaches to three f of x हमारे पास कौन सा वाला फंक्शन हम यूज़ करेंगे, एक्स माइनस वन वाला। अब चूंकि पॉलिनोमियल है तो स्ट्रेट अवे लिमिट्स पुट कर दें, you get the answer. जब पॉजिटिव थ्री की तरफ आ रहे हैं तो x ग्रेटर देन थ्री कहाँ पे, इस वाले में, तो हम ये वाला फंक्शन यूज़ करेंगे, x approaches to three from positive side, ये वाला फंक्शन यूज़ किया, वैल्यूज पुट कर दी, अगेन दोनों की वैल्यू सेम आई है। तो अब इसकी लिमिटिंग वैल्यू क्या होगी, लेफ्ट और राइट अगर दोनों सेम हो और वो दोनों सेम है, दोनों टू टू है, तो इसका मतलब है कि आपका लिमिट क्या है, limit x approaches to three f of x is two. Thirty two भी ऐसा ही है, इसमें सिर्फ तीन डिफरेंट चीज़ें उन्होंने दी हुई है, वेरी जो फंक्शन है। जब आप थ्री को टी को ज़ीरो को अप्रोच करते हैं, अब यहाँ पे देखिए ज़ीरो को आप लेफ्ट से भी अप्रोच कर सकते हैं और राइट से भी कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन आपको गिवन है। जब हम टी को ज़ीरो को लेफ्ट लेफ्ट से अप्रोच करते हैं, हम ये वाला फंक्शन यूज़ करेंगे, हमने यूज़ कर दिया, वैल्यू पुट कर दिया, आंसर आ गया माइनस टू। जब हम राइट से अप्रोच करते हैं तो हम ये वाला फंक्शन यूज़ करेंगे, वो हमने यूज़ किया तो आंसर आ गया टू। अब लेफ्ट और राइट दोनों सेम नहीं है, ठीक है, और t is equal to zero के लिए तो ये लिमिट डजेंट एग्जिस्ट, तो इसीलिए ये वाली लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, क्योंकि लेफ्ट और राइट इसका एक जैसा नहीं है। अब जब हम t is equal to t approaches to one करेंगे तो वन को हम देखें, one is in the middle of this one, तो आप स्ट्रेट अवे एक ही फंक्शन यूज़ करेंगे और वो आपने टी स्क्वायर यूज़ किया और वैल्यू आई है t is equal to answer is one. अब अगेन टू के लिए लेफ्ट से ये, राइट से ये, तो जब हम लेफ्ट से यूज़ करते हैं तो हम टी स्क्वायर वाला फंक्शन यूज़ करेंगे, दैट गिव्स अस फोर। और जब हम राइट से अप्रोच करते हैं टू को तो हम ये वाला फंक्शन यूज़ करेंगे, उसकी भी वैल्यू फोर आ रही है, तो लेफ्ट और राइट दोनों लिमिट फोर हैं, that means limiting value is four.